हेलो, मैं योगी का नीजी सची बोल रहा हूँ, आपकी फाइल खुलने वाली है जब बस्ती के डीम को आया फोन बाबा की बुल्डोजा से बचाने का दिया भरोसा लखनव से हमिरपुर तक मचा हड़ कंप जब 20 से ज़ादा अधिकारियों को आई कॉल यूपी के बस्ती जिले के डीम के आवास पर एक कॉल आती है ट्रू कॉलर पे नाम लिखा आता है योगी आदी तिनाद डीम का कॉल रिसीब करने वाले आशु लिपिक को लगता है कि सीयम साहब ने फोन की आए वो घबरा कर फोन उठाता है तबी सामने से आवाज आती है हैलो मैं योगी का नीजी सची बोल रहा हूँ आशू लिपिक कहता है जी सर बताइए डियम आंद्रे वामसी की फाइल लकनओ में खुलने वाली है अगर ट्रांस्पर रुखवाना चाते हो तो डियम साहब को बोलना शाम में बात करे आशू लिपिक कहता है ओके सर आंद्रा वामसी की गिंती तेस्तरार और आफिसर के इलाबा आरोपों से घिरे आफिसर की लिस्ट में होती है जब वामसी जहांसी में तना थे तब एक बत्रकार ने उनके खिलाब शिकायत दी थी जिसके बाद योगी सरकार ने पद से हटा कर वेटिंग लिस्ट में डाल दिया था इसलिए जब कॉल आई तो आशू लिपिक के भी होश उड़ गए लेकिन उसके बाद जो हुआ उसने सब को हिला के रख दिया डियम साहब ने तुरंत लखनओ में कॉल मिलाया जिस नंबर से कॉल आई थी उसे वहाँ चेक करवाया तो पता चला की नंबर फर्जी है अब उस कॉल करने वाले की तलाश होने लगी सर्विलांस की मदद से पहचान हुई तो पता चला की कॉल करने वाले का नाम विवेक है वो आगरा कर रहने वाला है अब डियम के आशू लिपिक ने उसे फोन मिलाया और पैसे देने के बहाने आम हट बुलाया जहां पहले से मुस्तायद कड़े स्टीफ की जवानों ने उसे गिरफतार कर लिया लेकिन अभी संकट टला नहीं था बलकि उसने जो खुलासा किया उसे सून का कई अधिकारी सदमे में आ गए पीली टीशट पहने नेटवरलाल विवेक का दावा है किसी पे अधिकारी को कॉल करने से पहले मैं न्यूस पेपर और कुछ लोगों की मदद से पता करवाता था कि किसके खिलाब जाच चल रही है किस पर क्या आरोप है कि जिले में ट्रांसपर पोस्टिंग की संभावनाए बन रही है जब जानकारी मिल जाती तो मैं या तो ट्रांसपर पोस्टिंग के बहाने पैसे लेता था या फिर सीम ओफिस में शिकायत मिलने की बात कहता था 180 अधिकारीों के नंबर मुझे यूं ही याद है हलाकि इसके साथ और कौन कौन स्केल में शामिल है ये पुलिस को पता करवाना होगा लेकिन हैरानी की बात ये है कि अब तक ये 20 अधिकारीों को इस तरह से कॉल कर चुका है जिस में से कई लोगों ने इसे पैसे भी दिये है ऐसा दावा इसने खुद किया है बस्ती के डियम को कॉल करने से पहले इसने बस्ती के सीडियो को कॉल किया और कॉल पे कह रहा था मैं सचीव मुख्यमंत्री बोल रहा हूँ आपकी एक शिकायत पंचमतल में आई जिसकी जांच के आदेश होने वाले ही यदि कहिए तो शिकायत करता और आपके बीच की मिटिंग करवा दू लेकिन इसके लिए कुछ खर्च करना पड़ सकता है फोन रखने से पहले इस नटवरलाल ने सीडियो से कहा दूसरे दिन कॉल करूंगा तब तक सोच समझ लो लेकिन दूसरे ही दिन डियम को फोन कर ये फस गया और इसकी सारी जाल साजी पकड़ी गई ऐसे लोगों के जांसे में वही ओफिसर आते हैं जीने ये डर होता है कि कहीं बाबा फाइल न पढ़ ले कहीं हमारे उपर ही बुल्डोजर न चल जाए वरना इबानदार अधिकारी सीधा ऐसे लोगों की शिकायत करते हैं जब अधिकारी ऐसे लोगों के जांसे में आ जाते हैं तो आम लोग क्या ही दिमाख लगा पाएंगी इसलिए ऐसे लोगों से साउधान रहें कोई भी ऐसी कॉल आए तो इसकी जांच करवाईए जाल साजों के चक्कर में न पढ़ें अगर गलती हो जाए तो सजा आज नकल जरूर मिलेगी